Congress पार्टी की चेयरपर्सन सोनिया गांधी ने अखबार में एक बड़ा लेख लिखा है और मोदी सरकार पर करारा हमला किया। मेरे साथ मुख्तार अब्बास नकवी हैं जो BJP वरिष्ठ नेता। सर, उन्होंने लेख लिखा है, कहा है कि, कि सरकार की नैतिक हार हुई, राजनीतिक हार हुई।
देखो, ये अहंकार के आंगन से नैतिकता का नगाड़ा अगर बजाय बजाने की कोई कोशिश कर रहा है तो उसको उस फैमिली फोटो फ्रेम के बारे में सोचना चाहिए जिसने कि जिसकी अहंकार, अराजकता और अलोकतांत्रिक गतिविधियों का देश गवाह रहा है। जहाँ तक सवाल है, उनको आपत्ति है आपातकाल की। आपातकाल की अराजकता, आपातकाल का जुर्म जुर्म ऐसा एक काला अध्याय है इस देश के लोकतंत्र का जिसको कि कभी भुलाया नहीं जा सकता। और मैं तो सत्रह साल का था, आपातकाल के जुर्म, जुल्म और अत्याचार और अराजकता का शिकार रहा हूँ, सत्रह साल की उम्र में जेल में रहा हूँ। तो मैं तो चाहता हूँ कि ये जो भारत के पाठ्यक्रम है, जो आने वाली पीढ़ी है और जो वर्तमान पीढ़ी है, वो उस पढ़ सके कि इस तरह का जुल्म और जुर्म, जिस तरह का आतंकवाद और अराजकता का माहौल था। और ये इसलिए भी ज़रूरी है पढ़ना कि ताकि आने वाले कोई भी शासन या कोई भी शासक जो है वो अपने अहंकार में जो है वो देश के लोकतंत्र और देश के संविधान का अपहरण न कर सके।
लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि आपातकाल का उनको सबक जनता ने दिया, लेकिन सतहत्तर में वो प्रचंड जीत के साथ जो कभी BJP को नसीब नहीं हुई।
देखिए, मुझे क्या लग रहा है कि जो सतहत्तर की जीत, सतहत्तर की जीत नहीं थी, सतहत्तर में तो हारे थे, ये बुरी तरह से हारे थे। उसके बाद जो है वो जो उनकी जीत हुई है उसके कई और कारण थे। उसका अगर आप इतिहास करेंगे तो ये इसका मतलब ये नहीं कि आप आतंक आतंक आत, आपातकाल को जस्टिफाई कर, कर रही थी जनता।
लेकिन उन्होंने कहते हैं, वो कहते हैं कि पार्लियामेंट से बाहर मोदी जी बात करते हैं आम सहमति की, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर कुछ दिखता नहीं। नीट को लेकर के उन्होंने सवाल उठाया है कि वो जब आम सहमति थी बहस के लिए।
देखो, इनको क्या गरूर हो गया है कि नंबर डबल होते ही वो डबल नंबरी हो गए हैं। अब अगर नंबर डबल होकर के वो डबल नंबरी गेम में लग जाएंगे तो उनको लगता है कि नंबर का गुरूर और नकारात्मक सुरूर में वो चकनाचूर रहेंगे, तो वो कभी भी जो है वो कंस्ट्रक्टिव डिबेट नहीं कर पाएंगे, बल्कि डिस्ट्रक्टिव डींग में लगे रहेंगे। तो कंस्ट्रक्टिव डिबेट और डिस्ट्रक्टिव डींग में बहुत बड़ा ज़मीन और आसमान का फ़र्क है।
Thank you sir. Camera Ramesh के साथ कमलेश सिंह, Bharat Express, दिल्ली।